सब्सक्राइब करें Tech Bros चैनल को और बैल आइकॉन दबाए हमारे लेटेस्ट वीडियो के लिए सेम जीमेल आइडी से लॉगिन करना होता है और जब आप इसे फॉर्मेट कर रहे है तो आपकी बैटरी 15% से जादा होनी चाहिए क्योंकि यह फॉर्मेट प्रोसेस कंपलेट होने के लिए 10-15 मिनट का टाइम लेता है और दोस्तो जब आप इसे फॉर्मेट कर देंगे तो आपको इसे स्विच आफ करना होगा देगे दोस्तो आप इसे फॉर्मेट करने के लिए आपको इसे स्विच आउन करना है और इसका वॉल्यूम अप बटन और इसका यह जो होम बटन है यह दोनों बटन दबाय रखने है देगे दोस्तो जैसे आपको यह लोबा आता है आप तीनों बटन छोड़ दीजिए यह देगे दोस्तो यह इसके कमांड्स लोड हो रहे है देगे दोस्तो यह अभी आपके कमांड्स लोड हो चुके है इसमें देगे दोस्तो यह आपको इसका मीनू आ रहा है रिबूट सिस्टम अपलाई रिबूट टू लोडर अपलाई अपडेट इसके अंदर आपको दोस्तो वॉल्यूम बटन से नीचे आना है और यह वाइप फैक्ट्री डेटा रिसेट आपको इसे पावर बटन से सिलेक करना है अभी यहाँ पर आपको इसे यस बोलना है देखे दोस्तो अभी यह फॉर्मेट हो चुका है अभी आपको इसे फॉर्मेट अपलाई करने के लिए रिबूट टू सिस्टम नौ बोलना है देखे दोस्तो अभी ये complete restart होने के लिए 4-5 मिनट का टाइम लेता है तो जब तक क्या आप कोई भी बटर ना दबाए और आपके mobile को इसी तरीखे से रख दीजिए अभी हमारा Samsung Galaxy J7 Prime ये mobile complete format हो चुका है और अभी मैं इसे setup कर रहा हूँ सेटिंग उसी तरीखे से reset हो चुकी है जिस तरीखे से आप इसे first time खरीदते है दोस्तो अगर आपके कोई सवाल है तो comment कीजिए इस वीडियो को like और share कीजिए और please हमारे चैनल को subscribe कीजिए thanks for watching